Guys good afternoon welcome to my new blog. आज आपको हम विशेष जगह ले जाएँगे। आज हम घिरतोली जाने वाले हैं। वहाँ से हम घिरतोली से अनेक गाँव के दर्शन आपको इस ब्लॉग में मिलेंगे और तमाम अपने युवा साथियों से मिलाएँगे। और वो युवा साथी मेरे को देखते हुए हँसते रहते हैं और ये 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 ऐसा सोचते हैं कि ये पागल है, ये क्या बना रहा। तो इस तरीका क्या ये सोचते हैं। चलो पूछते हैं इनसे, ये क्यों हँसते हैं हमेशा मेरे को देख के। आज ये तमाम बातें इनसे पूछेंगे।
हँसी हमको इसलिए आती है कि हम आपको देख के खुश रहते हैं।
अच्छा।
आप हमारे क्षेत्र का इतना बड़ा वो भेज रहे हो ब्लॉग में तो हम आपको देख के खुश रहते हैं इसलिए हँसते हैं।
है।
आपको कोई पागल समझ के नहीं हँसते हैं।
ये महंत जी तो ऐसे ही समझते हैं मेरे को।
आप मोहन तो आपको देखकर और खुश रहता है। ये हमारे मोहन जी हैं। उनका एक अधिकार है कि वो सबके देख के सबको देख के हँसते हैं।
चलिए चलिए ठीक है ठीक है आप दोनों का धन्यवाद।
और आप।
ये है दोस्तों देवनाई घाटी और ये देवनाई घाटी पूरा आपको हम दिखाएँगे इस ब्लॉग में कि कितना सुंदर भव्य और दिव्य रमणीय है देवनाई घाटी। आपको देखने को मिलेगा कितना ऐतिहासिक यहाँ का देखिए आप देख सकते हैं कितना मनमोहक दृश्य दिख रहा है और अपने आप में अपनी सुंदरता बिखेरता हुआ ये घाटी। और अभी हम नौगांव पर हैं। नौगांव से हम चल रहे ऊपर घिरतोली की तरफ़। कुछ हमारी टीम के लोग आगे निकल चुके हैं और हम भी घिरतोली की तरफ़ निकल रहे हैं। और आज ले चलेंगे घिरतोली और ये गेहूँ के खेत, हरे भरे खेत, लहराते हुए खेत, ये तमाम चीज़ें हम आपको इस ब्लॉग के माध्यम मित्र उनका घर है और ये भैंस है। ये हमारे पहाड़ का जनजीवन है। इस तरीके से हमारे पहाड़ के घर होते हैं। आप देख सकते हैं कि ये हमारे पत्थरों के घर हैं और ऊपर इसमें पत्थर हैं और ये हमारे आ, इसके बगल पर आ, गाय भैंसों का बांधने का और यहाँ पर हमारी जो है मातृशक्ति तमाम अपनी धूप में धूप सेकते हुए कि कई दिनों से ठंडा हो रहा मौसम और कोहरा छाया हुआ है तो मौसम ठंडा बहुत है। तो आज धूप निकली है तो सारे लोग बाहर बैठे हुए हैं और अच्छा लगता है अपने पहाड़ सुंदर है आपको देखने को मिलेगा। और इस तरीके से ये पहाड़ों का नज़ारा आपको ये जड़ी बाड़ी का इलाका है। ये जड़ी बाड़ी है सिलंगतोली जड़ी बाड़ी से हम आगे ऐसे निकलेंगे घिरतोली की तरफ़। घिरतोली पीछे की तरफ़ हम हैं। सुंदर हम खेतों के रास्ते से जाते हुए पहाड़ के टेढ़े मेढ़े ऊँचे नीचे रास्ते। और आपको ये पूरा इस ब्लॉग में हम दिखाएँगे किस तरीके के यहाँ के रास्ते हैं, किस तरीके से हम लोग चलते हैं। और ये आप ये पूरा आपको इस ब्लॉग में हम दिखाएँगे हमारे पहाड़ों के मकान। और ये हमारे घर हैं और ये गौशाले हैं, आपको देखने को मिलेंगे। ये गौशाला है और ये पत्थरों का होता है, देखो इस तरीके से हमारे गौशाले और घर पहाड़ों में बनाए जाते हैं। और ये गौशाला, ये भैंस है और इस तरीके का जीवन है हम लोगों का पूरा तमाम। ये लोग पत्थर लेते हुए आ रहे हैं और दिखाएँगे आपको तमाम ये चीज़ें। ये कैले हुन्छ ढुङ? अच्छा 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 अच्छा। तो के लाउना मकान है? चलो चलो चलो, के नाम से तुम्हारा?
मेरा नाम दीपा देवी।
अच्छा चलो बढ़िया बढ़िया। अच्छा मकाना काम चलो। चलिए और खेचाओ खाना खेचा। हैं क्या चल रहा और बताओ। हैं खाने खाने कपड़े धुलाई चल रहा था। और ठीक है नो चलो ये है हमारे घर पहाड़ के। इस तरीके से हम लोग अपना जीवन यापन करते हैं और वहाँ पर घर होता है वहीं पर हमारा गौशाला और तमाम चीज़ें जिससे हमारा जीवन चलता है। ये तमाम चीज़ें हैं जिसको हम आपको इस ब्लॉग के माध्यम से दिखाएँगे कि कितना सुंदर रमणीय और भव्य लगता है इस नौगांव के टीले से ऊपर से। और तो इस ब्लॉग में आपको ये सुंदर सुंदर चीज़ें देखने को मिलेगी, वीडियो देखने को मिलेंगी और आप ब्लॉग के माध्यम से पहाड़ों के सुंदर भव्य दर्शन कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं कि पहाड़ों में हम आजकल पहाड़ों में है और पहाड़ का सुंदर ऐतिहासिक मनोरम दृश्य हम आपको इस ब्लॉग में दिखाने का प्रयास करते हैं। पाँच में पढ़ाई ठीक चल रहा था? ठीक छु। और बताओ कि ऊँचा जब आपको आप अभी मैं दिखाऊँगा बहुत सुंदर चीज़ रिंगाल से जो डलिया बनती है, किस तरीके से डलिया बनती है और मैं दिखाने जा रहा हूँ, एक कृष्णा है, एक किसान है, ऐसे ही ये काम करता है और अपनी आजीविका चलाता है पूरा जीवन। और मेरा तो आज दौरा था, मेरा विशेष जैसे मैंने आपको ग्वालदे के ब्लॉग में दिखाया कि किस तरीके से रिंगाल से डलिया बनती है और ये लोग कितना मेहनत करते हैं, दूर जंगल से किलोमीटरों के हिसाब से ये लाते हैं, रिंगाल की ये गट्ठी लाते हैं ये वाले और इसको छिलते हैं, फिर मेहनत करते हैं एक, फिर बड़े मुश्किल से दो डलिया बनती होगी एक दिन में।
हाँ तैयार कहाँ होते हैं वो भी।
हाँ तैयार कहाँ होती है और उसमें भी दिहाड़ी नहीं बन पाती है, पर यह है कि अपना पुश्तैनी काम है तो ये काम हमारा चलते रहता है। तो आइए पूछेंगे कैसे बताओ कहाँ से लाते हो, क्या लाते हो और क्या क्या होता है?
इसको तो हम बहुत दूर से लाते हैं, ऐसे इसको लाने में एक दिन पूरा चाहिए हमको और दूसरे दिन से हम इसको शुरू करते हैं, एक दिन में तैयार होता ही नहीं है।
हम्म अच्छा।
और क्योंकि रोज़गार हमारे पास और कुछ है नहीं और खाली घर में नहीं बैठा रहा तो अपना लगे रहा, एक भी बन गया तो हम सोचते हैं कि हमारी दिहाड़ी बन गई।
हम्म रोज दिहाड़ी बन गई। और कितने में बिकता है लगभग लगभग ये क्या?
वैसे कुछ ही नहीं है, वैसे डेढ़ सौ रुपये का तो इसके के अब सुबह से ले।
चलिए चलिए, ये किसान है, कृष्णा है, युवा है और नाम राशि है और ये बहुत मेहनती है, हर चीज़ में ये मेहनत करता है क्योंकि हमारा इसको बचपन से हम लोग साथ रहते हैं और आज हम इसके घर आए हैं। हमारा मन था कि चलो आज हम रिंगाल से बनी कुछ चीज़ें बनी है, कुछ चीज़ें तुम्हारी बनी वाली कुछ दिखा दो।
हाँ बनी है तो हाथ
तो रिंगाल लाते हैं, ये रिंगाल कम से कम पंद्रह किलोमीटर दूर से रिंगाल लाते हैं और उन रिंगाल को कंधे में लाते हैं, उसके बाद घर लाते हैं, तब जाके तैयार करते हैं। ये है इस तरीके से, इस तरीके से डलिया बनाते हैं। डलिया होलसेल में डेढ़ सौ रुपये का ये बेचते हैं और दुकानदार तो खैर यही है, ये है, ये तमाम चीज़ें ब्लॉग के माध्यम से अगर आप देख रहे हैं तो इन तमाम छोटे काश्तकारों को अगर कहीं से कुछ मिल जाए तो सभी व्यूअर्स से, सभी लोगों से निवेदन करूँगा कि इन लोगों को आगे बढ़ाने का प्रयास हम सभी लोगों का होना चाहिए, क्योंकि ये लोग बहुत मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं और इस परिश्रम से देखो ये कितने सुंदर डलिया इन्होंने बना रखी है। आप देख सकते हैं, आपको इस ब्लॉग में देखने को मिलेगा ये ये आप देखिए, ये सुंदर डलिया है और ये डलिया
हम इंटर करी वाले फ़िलहाल जॉब करने दिल्ली में आजकल घर में।
दिल। चलिए ठीक है, बहुत बहुत बधाई आपको। हाँ अब करना चाहिए, क्योंकि जब तक हम लोग कुछ नहीं करेंगे कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ क्या है रोज़गार का और कुछ साधन है नहीं। और बताओ, मिला तुम्हारा आज तो ठीक है फिर आप तुम युवा साथी हैं, युवा साथियों का आज मैंने चलो मैंने और पूछेंगे। आज लेके आ रहे हैं, कहीं जान हो कहाँ? नौगू? अच्छा अच्छा अच्छा, कदू चक्कर ही गए एक का चक्कर जान कि लीजिए गया दो चार चक्कर। ये हमारे पहाड़ की महिलाएं हैं। इस तरीके से जो हमारा खाद होता है, जो जंगल से पिरूल होता है, पिरूल को लेकर और भैंस गायों में जो है बिछाया जाता है, उसके बाद इसकी जो है खाद बनती है। उस खाद को इकट्ठा करके एक बनाया जाता है थुपड़ा, उस थुपड़ा से उसको सेध लगाया जाता है दो चार दिन, उसके बाद ये आ, खेतों में डाला जाता है। तो ये है जैविक खाद। इस जैविक खाद से हमारा जीवन जो है स्वस्थ रहता है और हमको जो है एक स्वस्थ जीवन मिलता है इन पहाड़ के इन जो है आ, आ, ये है कफलढुंगा गांव और इसके ऊपर रणकुड़ी गांव भी आपको हम दिखाएंगे। ये तमाम गांव है, बीच बीच से रोड जाती है इसके। और ये हम आए हैं यहाँ सीधे हड़बगढ़। हड़बगढ़ का नज़ारा भी हम आपको इस ब्लॉग में दिखाएंगे कि कितना सुंदर भव्य गांव है हड़बगढ़। तमाम गांव के दर्शन आज आपको इस ब्लॉग में हम कराने वाले हैं। हाँ गाइस, आपने देखा कि तमाम जगह आपको आज विभिन्न गांवों का आज हमने भ्रमण कराया और गांव की समस्या से लेकर कृषि खेती से संबंधित और पेयजल से लेकर जंगल से लेकर एग्रीकल्चर से लेकर तमाम समस्याओं के बारे में अवगत कराया। और आज का ब्लॉग यहीं समाप्त करेंगे, मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ। बाय बाय दोस्तों।